नमस्कार साथियों, Bajpai Technical Classes में आप सबका स्वागत है। मैं प्रियंका बाजपेयी। साथियों, बहुत टाइम बाद हम लोग मिल रहे हैं, ये वीडियो हम डाल रहे हैं आज। आज हम लोग Bihar technical service commission board ने अभी जो वो पेपर करवाया हुआ है इंस्ट्रक्टर वैकेंसी का, उसका हम मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन जो है, जो भी क्वेश्चन पेपर ऑनलाइन था और जो भी क्वेश्चन याद हैं वो क्वेश्चंस को हम यहाँ पे सॉल्व करवा रहे हैं। और चलिए देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन क्या है। इंडक्शन मोटर का रोटर कैसा होता है? हमने आप लोग को बहुत बार पढ़ाया है, मेरे पुराने वीडियोस में भी है। इंडक्शन मोटर का rotor squirrel cage single phase squirrel cage होता है। सिंगल फेज स्क्वायरल केज, यहाँ पे ऑप्शन देखिए क्या क्या दे रखा गया है। Single cage wound rotor, double cage, double wound rotor. तो single, single phase induction motor का रोटर होता है squirrel cage, single cage rotor, ठीक है। सिंगल स्क्वायरल मतलब क्या होता है? गिलहरी, गिलहरी के पिंजड़े के नुमा ही उसका जो रोटर होता है, ठीक। सेकंड क्वेश्चन देखिए तो इसमें ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? सिंगल केज वाला, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, दूसरा हमने आपको बताया था बैटरी किस सिद्धांत पे काम करती है। बैटरी फैराडे के इलेक्ट्रोलिसिस के सिद्धांत पे कार्य करती है। इसमें ये डेफिनेशन दी गई थी और ये पूछा गया था ये फैराडे का कौन सा नियम है, पहला नियम है या दूसरा नियम है या तीसरा नियम है या चौथा नियम है। तो देखिए क्या है, किसी इलेक्ट्रोड पर मुक्त हुए पदार्थ का द्रव्यमान विलयन में से प्रवाहित की गई विद्युत धारा की मात्रा के अनुक्रमानुपाती होता है। अनुक्रमानुपाती मतलब कि M proportional I into T। इससे ये डेफिनेशन, ये फैराडे का पहला नियम है। दूसरा नियम क्या था? M one upon M two equal to M one upon M two equal to Z one upon Z two equal to W one upon W two करके जो आता है वो फैराडे का दूसरा नियम था। तो इसमें हमने ऑप्शन कौन सा लगा दिया? फैराडे का प्रथम नियम, ठीक है। आगे बढ़े, नीचे देख लीजिएगा, ये फॉर्मूला भी मैंने यहाँ पर लिख दिया है, डेफिनेशन आपको मिल रही है, नियम पता चल गया। और मैंने आपको ये भी बता दिया कि फैराडे का जो प्रथम नियम है वो बैटरी के, बैटरी इसके सिद्धांत पे कार्य करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। साथियों, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन तो नहीं हो पाए हैं, लेकिन जितने भी मेमोरी में हैं वो सारे मैंने यहाँ पे सॉल्व करे हैं। थर्ड क्वेश्चन है, डीसी मोटर के घूर्णन की दिशा कौन बताता है? ऑप्शन ए कॉर्कस्क्रू नियम, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, हेलिक्स का नियम और एंड नियम। भैया ये हम आपको पढ़ा चुके हैं पुराने भी, जो लोग मेरे नए ये वाला वीडियो देखेंगे वो पुराने ओल्ड वीडियो जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। डीसी मोटर फैराडे के सॉरी डीसी मोटर जो है फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम पे कार्य करती है और डीसी जनरेटर डीसी जनरेटर जो है फैराडे बार बार इसलिए निकल रहा है, डीसी जनरेटर फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत पे कार्य करता है। लेकिन यहाँ पे नियम पूछ रहा है तो डीसी मोटर पूछ रहा है तो हम फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम, अगर यहाँ पे जनरेटर आपसे पूछता तो फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम होता है। मैंने देखिए तो इसको लिख भी दिया है नीचे, जनरेटर की दिशा फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल पे कार्य करती है और मोटर जो होती है वो करती है फ्लेमिंग के बाएँ हाथ पे। अब देखिए इसमें क्या क्या होता है कि इस तरीके से होता है कि अगर हमने पहली उंगली, मध्यमा उंगली और अंगूठे को इस प्रकार रखें कि तीनों 90 एंगल पे हों, तो देखिए थंब क्या होगा, अगर जनरेटर की बात है तो जो अंगूठा होगा, ये हमारा थंब जो होगा वो मोशन गति की दिशा बताएगा। फोर फिंगर जो हमारी ये होगी ये हमारे फ्लक्स बताएगी और मिडिल फिंगर हमारी बीच वाली फिंगर मिडिल फिंगर जो होगी वो ईएमएफ बताएगी। अगर यही लेफ्ट हैंड में, तो लेफ्ट हैंड में क्या, ये भी क्वेश्चन आते हैं, ये मेट्रो के क्वेश्चन है, मैंने इसको बहुत डिस्क्राइब में सॉल्व करवाया है पीछे, आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। यूपीपीसीएल का भी पेपर होने वाला है और जिन लोगों ने झारखंड का इंस्ट्रक्टर वाला फॉर्म भरा है वो लोग भी झारखंड तक भी हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फटाफट पहले तो चैनल को आप लोग लाइक कर दो, फटाफट लाइक कर दीजिए जितने लोग भी देख रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट क्या है, किस पदार्थ का उपयोग डीसी मशीन के योक में किया जाता है? स्टील, कास्ट आयरन, ढलवा इस्पात या लैमिनेटेड स्टील या कॉपर का। भैया हम बहुत बार पढ़ाते थे कि डीसी जनरेटर का जो प्रयोग किया जाता है, जो ये जितनी भी डीसी मशीन होती है उनका जो योक बना होता है उसको हम बोलते हैं कास्ट आयरन। कास्ट आयरन का बना होता है वो किसका बना होता है? कास्ट आयरन मतलब कि ढलवा लोहा। देखिए मैं आपको दिखा भी देती हूँ कि योक किसे कहते हैं। देखिए ये पूरा जितना भी है ये योक है, मतलब मशीन के बाहरी पार्ट को हम योक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? योक बोलते हैं। जो मशीन की बाहरी बॉडी होती है, ये जो बॉडी होती है इसको हम टेक्निकल भाषा में योक बोलते हैं। अब देखिए इसको हम दिखाते हैं आपको, ध्यान से देखने की कोशिश कीजिएगा। बॉडी, मशीन के बा-, बाहरी बॉडी या योक कहते हैं, ये कास्ट आयरन या कास्ट स्टील की बनी होती है, ठीक है। अगर ये मशीन मतलब मशीन के सभी भागों को सुरक्षित रखने के लिए होती है, किसकी बनी होती है? कास्ट आयरन या कास्ट स्टील की बनी होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगर मैं यहाँ पे बताने लगूंगी तो और डिस्क्राइब होता चला जाएगा, बट मैंने तो यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करवाने हैं ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केवीएल संबंधित है। देखिए इसमें ऑप्शन कितने अच्छे दे रखे हैं, धारा स्रोत से, वोल्टेज, वोल्टेज स्रोत से और नोड से या I R drop से।
भैया, किरचॉफ के जो नियम है वो दो प्रकार के हैं, एक है वोल्टेज लॉ और दूसरा है के, एक है केवीएल जो करंट किरचॉफ वोल्टेज लॉ, एक है KCL current Kirchhoff current law. मैंने दोनों नियम यहाँ पर बताए हैं। किसी बंद सर्किट, किसी बंद डीसी सर्किट में आरोपित ईएमएफ का बीजगणितीय योग परिपथ के वोल्टेज के घटकों का ड्रॉप का बीजगणितीय योग के तुल्य होता है। बहुत लोग क्या करेंगे, ऑप्शन में केवीएल देखा, देखा वोल्टेज लॉ है तो तुरंत ही वोल्टेज स्रोत पे लगा देंगे, ठीक। लेकिन नहीं, नियम में देखिए क्या है, वोल्टेज ड्रॉप, इसमें आईआर ड्रॉप दे रखा गया है, इसलिए इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, डी। बहुत लोगों ने गलत किया होगा, इसीलिए डेप्थ में डेफिनेशन पढ़ते चलिए, इसमें बहुत सारी डेफिनेशन भी पूछी गई हैं। मतलब डेफिनेशन अभी आपने देखा ही, उसका फैराडे का जो नियम, पहला नियम दे दिया, पूरी डेफिनेशन लिख दी और पूछा है कौन सा नियम है, ठीक है। इसी तरीके से प्रत्यास्था की डेफिनेशन दे दी गई थी और पूछा गया था, उसमें ऑप्शन था कि प्रत्यास्था कौन सा नियम ऐसा है कि जिसको हम दबाते हैं, दबाने के बाद अपना बल छोड़ देते हैं और वो पुनः वापस स्थिति में आ जाता है, ये क्या है। इसलिए उसमें विकृति, प्रत्यास्था, इलास्टिसिटी, इस तरीके के ऑप्शन दे रखे गए थे और वो इलास्टिसिटी की डेफिनेशन थी, ठीक है, समझ गए ना आप। इसलिए आप लोग को डेफिनेशन भी पढ़ते चलना है प्रॉपर वे में, तभी आप कर पाएंगे। मैक्सिमम मेरे को अच्छे से पता है, मैक्सिमम लोगों ने वोल्टेज स्रोत ही लगाया, ठीक है। मैंने यहाँ पे करंट लॉ भी दे रखा गया है, अगर यहाँ पे केसीएल होता तो यहाँ पे नोड ऑप्शन, नोड सही होता, करंट वाला नहीं सही होता। किसी परिपथ में किसी संगम की ओर जाने वाली विद्युत धाराओं का योग तथा आने वाली विद्युत धाराओं का योग के बराबर होता है, sigma I equal to zero और ये, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, विद्युत के पंख, विद्युत पंखे के रेगुलेटर किस की वाइंडिंग किससे की जाती है? विद्युत पंखे की वाइंडिंग किससे की जाती है? ऑप्शन दे रखा गया है टिन, नाइक्रोम, टंगस्टन, यूरेका। फटाफट आंसर दो उसमें, फटाफट आंसर दे दीजिए। यूरेका नीचे दे रखा हुआ है वैसे मैंने, यूरेका, यूरेका क्या होता है, रियोस्टेट के ऊपर वाइंडिंग की जाती है, ये अधिक उष्मा नहीं पैदा करता है और रेगुलेटरों में भी इसकी वाइंडिंग की जाती है। यूरेका में 40% निकल और 60% कॉपर होता है। भैया ये जो इंपॉर्टेंट दे रहे हैं ये लिखते जाइएगा, ये अभी आपकी रेलवे वैकेंसी निकाल रहा है टेक्नीशियन और लोको पायलट की, इसीलिए अब मैं कोशिश करूंगी कंटिन्यू, भले ही आपको शॉर्ट शॉर्ट्स वीडियो हमारे मिले, लेकिन आपको कंटिन्यू मैं वीडियो देने की कोशिश करूंगी। इसलिए जितने भी लोग हैं, आपको कोई भी ट्रेड का हो, फिटर, मशीनिस्ट, टर्नर, कोई भी हो, सबको मेरा चैनल सब्सक्राइब करने को बोलो, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। मैं रेलवे टेक्नीशियन तक की आपकी बेस्ट तैयारी करवा दूंगी कि जो आपका रुकेगा नहीं, ठीक है। इसमें बताइए मेरे को फटाफट, नाइक्रोम, नाइक्रोम में किसका किसका मिश्रण होता है, मैं पहले पढ़ा चुकी हूँ।
निकेल और क्रोमियम का। 80 परसेंट इसमें निकेल होता है और 20 परसेंट क्रोमियम होता है। नाइक्रोम का यूज़ कहाँ होता है? हीटर में। हीटर की कॉइल नाइक्रोम की बनी होती है, ठीक है? लिख लीजिएगा छोटा छोटा। टंगस्टन टंगस्टन किसका बना होता है? सॉरी, टंगस्टन का यूज़ कहाँ होता है? बल्ब के एलिमेंट में। इसको टंगस्टन को हम डब्लू से डिनोट करते हैं। ये बल्ब के एलिमेंट में होता है और इसका मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है? फटाफट चौंतीस सौ डिग्री सेल्सियस। Very good. चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फुल फॉर्म आई थी, फुल फॉर्म पहली आई है वी ए डब्ल्यू टी का फुल फॉर्म क्या है? इसका मैंने फुल फॉर्म लिख दिया है वर्टिकल एक्सल वाटर टरबाइन, लिख लीजिएगा। ये फुल फॉर्म्स अलग आई हुई हैं, एक ये फुल फॉर्म आप लोग सर्च करिएगा, ये मुझे नहीं आ रही थी और मुझे मिली भी नहीं इस टेक्निकल में। एफ ए एस टी, ठीक है, ये आप देखिएगा। मेरा फुल फॉर्म का वीडियो भी एक पूरा पड़ा हुआ है और जिसको भी चाहिए मेरा टेलीग्राम चैनल से आप लोग जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम चैनल में हम इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर देते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, उधर से आप लोग प्रिंट ले लीजिएगा। किसी को भी पढ़ाई से रिलेटेड कुछ भी समस्या हो तो वो मुझसे बात करे। फॉर्म के लिए मेरा नंबर उसमें है, आप लोग कॉल कर सकते हो। देखिए एम पी पी टी का full form maximum power point tracking, ठीक है, फुल फॉर्म लिख दिया है, डायरेक्ट ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। अब फिर से देखिए, फिर मैंने कहा था डेफिनेशन पढ़ने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। टेंथ नंबर क्वेश्चन है, अवशिष्ट चुंबक को समाप्त करने के लिए आवश्यक चुंबक बल को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मैग्नेटाइजिंग फोर्स। इसमें ऑप्शन देखिए क्या क्या दे रखा है, रिलेटिविटी, परमिएंस, अवशिष्ट चुंबक और चुंबकन बल। तो अवशिष्ट चुंबक को समाप्त करने के लिए जो चुंबक बल लगाया जाता है उस चुंबकत्व बल को हम लोग कहते हैं मैग्नेटाइजिंग फोर्स। इसका ऑप्शन डी सही होगा। भैया डेफिनेशन भी पढ़ते चलना, वैसे मैं कराऊंगी, कोशिश करूंगी मैं डेप्थ में ले जाने की चीजें। लोग सोचेंगे क्या तो देती हैं, फिर तो इतने इतने छः छः महीने बाद वीडियो डालती हैं। क्या करूं, मैं अभी जॉब में हूँ, बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, फिर कभी बात करेंगे। ट्रांसफार्मर का शॉर्ट सर्किट किस में होता है? मतलब ट्रांसफार्मर का जो शॉर्ट सर्किट टेस्ट होता है वो किस में होता है? ऑप्शन दे रखा है hysteresis loss, iron loss, copper loss, eddy current loss. तो किस में होता है, मैं आपको इसको डिटेल में बताती हूँ। भैया ये ट्रांसफार्मर लॉसेस मैंने बताए थे, ट्रांसफार्मर में दो प्रकार के लॉस होते हैं, एक होता है आयरन लॉस, दूसरा होता है कॉपर लॉस। आयरन लॉस जो होता है वो नो लोड लॉस होता है, अगर लोड नहीं है तो ये लॉस नहीं होंगे और इसको हम कांस्टेंट लॉस भी कहते हैं, ठीक है।
और जो कॉपर लॉस होता है वो होता है ऑन लोड लॉस, मतलब अगर लोड ज़्यादा है तो लॉसेस ज़्यादा होंगे, लोड कम है तो लॉस कम होंगे, मतलब कि ये वेरिएबल होता है, लोड के अनुसार घटता बढ़ता है। तो मैंने क्या बताया, ट्रांसफार्मर में दो प्रकार के लॉस होते हैं, iron loss, copper loss. Iron loss को हम नो लोड लॉस कहते हैं, कांस्टेंट लॉस कहते हैं, और कॉपर लॉस को ऑन लोड लॉस और वेरिएबल लॉस कहते हैं। अब देखिए आयरन लॉस जो है वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है ईडी करंट लॉस, दूसरा होता है hysteresis loss. Eddy current loss का ये फॉर्मूला मैंने यहाँ पे लिख दिया, W equal to magnetic flux जो होता है maximum F square T square. पीछे के वीडियो में देखेंगे तो इसको भी परिभाषित कर दिया है कि एफ स्क्वायर क्या है, टी स्क्वायर क्या है, बट आपको ये देखना पड़ेगा। यहाँ मैंने इसलिए थोड़ा सा बताने की कोशिश की कि ओपन सर्किट शॉर्ट सर्किट कहाँ होते हैं, तो वो मैं आपको बताना चाह रही थी। डब हिस्टेरेसिस लॉस का फॉर्मूला ये लिखा हुआ है। अब भैया आयरन लॉस जो होता है वो ओपन सर्किट टेस्ट से इसको चेक कर लेते हैं, और कॉपर लॉस को जो होता है वो हम शॉर्ट सर्किट टेस्ट से चेक करते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या था कि शॉर्ट सर्किट टेस्ट से क्या चेक किया जाता है, तो क्या चेक करते हैं, कॉपर लॉसेस। देख लेते हैं बैक में, इसमें क्वेश्चन हमारा था कि ट्रांसफार्मर का शॉर्ट सर्किट टेस्ट किसमें होता है, तो कॉपर लॉसेस में होता है। तो हमारा आंसर कौन सा सही हो गया, सी नंबर हो गया। बात समझ गए। ट्रांसफार्मर में दो प्रकार के लॉस होते हैं, आयरन और कॉपर। आयरन को हम ओपन से चेक करते हैं और शॉर्ट को हम, कॉपर को हम शॉर्ट से चेक करते हैं। ठीक, अब देखिए ये इसको बताने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि नेक्स्ट क्वेश्चन इस पे आधारित था। डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में क्या होता है, कोर लॉसेस कॉपर लॉस से कम होता है, कोर लॉस कॉपर लॉस से अधिक होता है, कोर लॉस कॉपर लॉस के बराबर होता है, नन ऑफ these. भैया डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब होता है जो ट्रांसफार्मर सप्लाई बांटता है, इसका मतलब क्या हुआ कि जो सप्लाई बांटता है तो वो क्या होते हैं, वो तो उसमें तो लोड कम घटता बढ़ता रहता है, इसलिए ये होते हैं कोर। देखो नीचे लिख दिया है आयरन लॉस कोर में होते हैं और कॉपर लॉस वाइंडिंग में होते हैं। तो इसमें क्या आंसर आपका सही हो जाएगा बताओ, फिर से देख लो। डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में क्या होता है, कोर लॉसेस कॉपर लॉस से अधिक होते हैं, कॉपर लॉस लोड पे आधारित होते हैं। इसका मतलब जायज सी बात है कि वो इससे अधिक होंगे क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर है, तो कोर लॉस कॉपर लॉस से अधिक होता है। ठीक है, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ये लिख लेना, पूछा जाता है आयरन लॉस कहाँ होते हैं, कोर में होता है कि वाइंडिंग में होता है, कहाँ होता है, तो आयरन लॉसेस कोर में होते हैं, कॉपर लॉसेस कहाँ होते हैं, वाइंडिंग में होते हैं। एक कॉपी बना लीजिए, क्वेश्चनों को नोट करते चलिए, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बार बार आप हमारे वीडियो को देखेंगे, बार बार पढ़ते जाएंगे तो भी आपका काफी कुछ सॉल्व हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्टरनेटर का पावर फैक्टर किस पर निर्भर करता है? तो मैं इसमें डायरेक्ट आंसर आपको बता दे रही हूँ, क्योंकि अल्टरनेटर चैप्टर जब हम लोग आगे पढ़ेंगे तो वहां पर डिस्क्राइब कर देंगे। इसमें है कि अल्टरनेटर का पावर फैक्टर लोड पर निर्भर करता है, ठीक है। इसका आंसर है ए, अल्टरनेटर का पावर फैक्टर लोड पर निर्भर करता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक क्वेश्चन आया था उसमें three phase induction motor starting current कितनी होती है? ऑप्शन ए आठ से दस गुना, नौ से दस गुना, तीन से चार गुना, पाँच से छः गुना। तो हम आपको पहले बता दें, इंडक्शन मोटर द्वारा जो स्टार्टिंग स्टार्टिंग के समय जो इलेक्ट्रिक सप्लाई ली जाती है, ली जाने वाली करंट, रनिंग करंट जो उसमें चलती है, उस करंट के आवश्यक करंट से पाँच से छः गुना अधिक होता है, ठीक है, पाँच से छः गुना अधिक होता है। अब देखिए इससे काफ़ी हानियाँ हो जाती हैं, इसीलिए ही हम थ्री फेज इंडक्शन मोटर में स्टार्टर का प्रयोग करते हैं। स्टार्टर क्या करता है, जैसे ही हम स्टार्टर से स्टार्ट करते हैं वो करंट बहुत तेजी से आती है। एक बार स्टार्टर कट से बोलता है, आप लोग कभी-कभी आपके घर में समरसीबल पंप लगा होगा, उसको आप स्टार्टर से पुश करते होंगे, कट से आवाज़ आती होगी और आवाज़ आने के बाद दोबारा उसमें जो नॉर्मल करंट होती है, अगर स्टार्टर नहीं लगाएंगे, मोटर को डायरेक्ट चालू करेंगे तो तुरंत ही वाइंडिंग जल जाती है, गर्म हो जाती है और मोटर घूमना बंद कर देती है, मोटर जल जाती है। इसीलिए स्टार्टिंग करंट कितने गुना होती है, पाँच से छः गुना। अच्छा, मुझे कौन बताएगा, जो लोग और भी लोग हैं जो पुराने वीडियो देख चुके हैं, वो मुझे बताइए कि इंडक्शन मोटर में, एसी मोटर में कितने प्रकार के स्टार्टर यूज होते हैं? फटाफट आंसर दो, कितने प्रकार के स्टार्टर यूज होते हैं? स्टार्टर होता है इसमें DOL starter, direct online starter, direct on line starter. ये कितने एचपी, पाँच एचपी से अबव मोटर के लिए स्टार्ट यूज होती है, पाँच एचपी। और स्टार डेल्टा स्टार्टर, और बताओ स्लिप रिंग स्टार्टर, ये मैंने सब पुराने वीडियो में पढ़ा रखा है। चार प्रकार के स्टार्टर यूज होते हैं, कौन कौन से? DOL starter, star delta starter, slip ring starter, rotor resistance type starter. सबको आप देख लीजिएगा एक बार। पेपर सॉल्व करवा रही हूँ, पेपर का ही बताती चलती हूँ, डिस्क्रिप्शन में जाऊंगी तो बहुत ज़्यादा मेरे को लिखना और समझाना पड़ जाएगा, वो क्लास में मैं समझा दूंगी। ओके, किस मशीन की इफिशियंसी अधिकतम होती है? Option DC machine, alternator, generator, transformer. भैया सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी होती है ट्रांसफार्मर की, डीसी मशीन की इसलिए नहीं होती, इसमें रोटेट होता है, फ्रिक्शन होता है, घर्षण होता है। जिस मशीनों में घर्षण होता है वहाँ की एफिशिएंसी कम होती है। ट्रांसफार्मर की एफिशिएंसी सबसे अधिक होती है, 98% तक होती है इसकी एफिशिएंसी। कितनी होती है? 98% तक इसकी एफिशिएंसी होती है। सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी हमें मिलने का कारण जब कॉपर लॉस आयरन लॉस बराबर होते हैं, तब हमें ट्रांसफार्मर में सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी मिलती है। डीसी मशीन में भी घूमने वाले पार्ट्स होते हैं, फ्रिक्शन होता है, और अल्टरनेटर में भी, जनरेटर में भी, सब में ही घूमने वाले पार्ट्स होते हैं, इसलिए यहाँ पे घर्षण होता है, इसलिए हमें इसकी एफिशिएंसी उतनी अधिक नहीं मिल पाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थ्री फेज स्टार में जुड़े संतुलित लोड में पावर बराबर होता है। आंसर लगा लीजिएगा, under root line voltage line current cos phi के बराबर होता है। ठीक है, अब इसको समझा देते हैं। अगर यही आपसे पूछ लेता है स्टार नहीं डेल्टा में, तो पहले तो बैलेंस लोड जान जाओ। थ्री फेज सिस्टम में थ्री फेज का पावर फैक्टर और फेज करंट बराबर होता है, तब उसको हम क्या बोलते हैं, लोड बैलेंस बोलते हैं। थ्री फेज में पावर फैक्टर और पावर सॉरी फेज करंट बराबर होता है तब वो होता है बैलेंसिंग लोड। देखिए स्टार में क्या होता है, phase one, phase two, phase three और इसमें न्यूट्रल होता है, लेकिन डेल्टा में न्यूट्रल नहीं होता। अब देखिए फेज, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स बता रहे हैं, फटाफट पढ़ लो। फेज और न्यूट्रल के बीच नापा गया वोल्टेज फेज वोल्टेज, फेज और न्यूट्रल दोनों के बीच नापा गया वोल्टेज फेज वोल्टेज, फेज और फेज दो फेज के बीच नापा गया वोल्टेज होता है लाइन वोल्टेज होता है। किसी फेज वाइंडिंग में मान लो इसमें कोई करंट चल रही है तो क्या होगी, फेज करंट होगी। किसी दोनों में करंट बह रही है तो वो लाइन करंट होगी। समझ में आया? अगर फेज और न्यूट्रल के बीच जो नापी गई पावर होती है वो होती है P equal P power equal to V I cos phi. इतना समझ में आया? थ्री फेज साथियों इसको इतने क्वेश्चन हैं जो भी आप लोग कर लीजिएगा इसको। अच्छा इसमें दो क्वेश्चन और बच रहा है क्वेश्चन, सब मेमोरी बेस्ड है, मेमोरी में और भी थे, मैंने सॉल्व इतने नहीं कर पाई मैं कि मैं आपको उतना सारा कॉपी में पहले बनाती फिर मैं आपको बताती। जर्मेनियम डायोड का बैरियर पोटेंशियल कितना होता है, Zero point one, zero point three। देख लीजिए जितने भी पुराने जिन्होंने मेरे वीडियो देखे होंगे उन सबको काफ़ी इससे हेल्प मिली होगी। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे थे पच्चीस सत्ताईस क्वेश्चन की, उसमें आपको ऑप्शन पढ़ने की भी जरूरत नहीं थी, और कुछ न्यूमेरिकल पोर्शन थे जिनको थोड़ा सा सॉल्व था। ये जितने भी क्वेश्चन है मेमोरी बेस्ड थे, मेमोरी में जितने थे वो क्वेश्चन उस प्रकार से सॉल्व किए गए। आपको सभी लोग सारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपके जितने भी आईटीआई होल्डर्स, डिप्लोमा होल्डर्स हैं वो चैनल, इस टेक्निकल चैनल को फॉलो करें। आपको जो भी दिक्कत आती है मुझसे बात करें और आपको इसके थ्रू सारे नोट्स प्रोवाइड होंगे। और लोको पायलट और टेक्नीशियन को हम लोग बहुत सारे पूछेंगे, मैम यूपीपीसीएल का पेपर कब होगा, यूपीपीसीएल का पेपर कब होगा। यार कई बार अधिकारियों ने जो बताया वो इन्फॉर्मेशन क्लियर नहीं हो पाई कि इस डेट पे हो रहा है, लेकिन आप लोग पूरी, मेरे को लगता है दिवाली के टाइम तक हो जाना चाहिए। बाकी जो भी अगर जानकारी मुझे मिलेगी मैं आपको अपडेट कर दूंगी, ठीक है। चलिए नमस्कार साथियों, आगे आप लोग कंटिन्यू करिए। जय हिंद।